हेलो अबरीवन, वेलकम, नौवी विल स्टड़ी दे सब्जेक्ट रेडियेशन फिजिक्स अफ डियार्टी पार्ट फर्स्ट, जैसा कि आपको पता है, रेडियेशन फिजिक्स में अपना टोपिक चल रहा था, एलेक्ट्रिसिटी एंड मैगनेटिज्म, इसी टोपिक को एलेक्ट्रिसिटी एंड मैगनेटिज्म के लेक्चर में, हमने लास्ट लेक्चर के अंदर, कैपेसिटेंज और कैपेसिटर के बारे में अच्छे से डिस्कस किया था, तो हम पहले उसका एक सोर्टी रिविजिजन कर लेते हैं, सबसे पहले अपन बात करते हैं, यहाँ पर यह जो उसकी property है यही capacitance कहलाती है ठीक है capacitance को हम C से denote करते हैं और इसका अपने formula लिखा था C is equal to Q by V ठीक है capacitance की unit अपने फराडे पड़ी थी ठीक है अब अपन बात करते है capacitor की जैसा कि अभी अपनने बात की कोई भी device या फिर कोई भी conductor जो charge को store करती है तो उसकी जो property है वो क्या कहला रही है capacitance कहला रही है अब अपन बात करेंगे कि वो जो device जो charge को store कर रही है वो device का कहलाती है capacitor कहलाती है ठीक है capacitor के दो काम होते है एक charge को store करना दूसरा किसी दूसरे capacitor का capacitance को increase करना या फिर किसी दूसरे conductor के capacitance को increase करना ठीक है इसकी construction की अगर अपन बात करें तो इसमें द जिनके बीच में एक insulating material फिलप होता है जिसको अपन die electric medium बोलते हैं ठीक है अब अगर अपन बात करें इसकी working की ठीक है तो ये working अलेक्ट्रो इस्टेटिक इंडक्शन के principle पे करता है अब अलेक्ट्रो इस्टेटिक इंडक्शन क्या होता है एक charged body से एक uncharged body को charge करना ठीक है ये जो घटना करम है ये जो फिनोमेना है यही electrostatic induction कहलाता है ठीक है अब अपन बात करते हैं यहाँ पे capacitor के combination की तो जैसा कि आपको याद हो last lecture में हमने capacitor के दो combination discuss किये थे एक था series combination और एक था आपका parallel combination सबसे पहले अपन बात करते हैं series combination की series combination वह combination होता है जिसके अंदर एक से ज़्यादा capacitor किसी भी circuit के अंदर स्रेनी करम में जोड़े गए हों ठीक है parallel combination वह combination होता है जिसमें एक से ज़्यादा capacitor किसी भी circuit के अंदर समानतर करम में जोड़े गए हों ठीक है ये दो combination थे, एक series और एक parallel, इनके formulas अपने derive किये थे, with derivation, इनके formula अपना जो parallel combination का था, वो आया था, c is equal to c1 plus c2 plus c3 plus dash dash, ठीक है, और जो आपका series combination था, इसके अंदर आया था, 1 upon c is equal to 1 upon c1 plus 1 upon c2 plus 1 upon c3 plus dash dash, ठीक है, तो ये जो आपका यहाँ पर formula derive किया था, ये अपने total capacitance का formula derive क ठीक है, total capacitance को आप यहाँ पर resultant capacitance या फिर effective capacitance भी बोल सकते हो, ठीक है, तो जैसा कि capacitance capacitor इसके combination के बारे में हमने discuss कर लिया, ये सब था हमारा last lecture का, अब आज ये lecture के अंदर, जैसा कि हम बात कर रहे हैं, electric current के बारे में discuss करेंगे, ठीक है, electricity and magnetism के अंदर अपने अभी charge start किया था, charge के बाद में अपने जो charge के जो कुछ related topic थे, उनके बारे में discuss किया, ठीक है, अब अपन charge से आ रहे हैं, current के उपर, ठीक है, electric current क्या होता है, सबसे पहले इसकी बात करते हैं, ठीक है, an electric current is the rate of flow of electric charge through to a point or a reason, कोई भी point या फिर कोई भी छेतर, किसका, conductor का, ठीक है, उसमें से अगर, कितना charge flow हो रहा है, या फिर rate of flow of charge, charge के flow होने की दर ही क्या कहलाती है, electric current कहलाता है, ठीक है, इसकी echo definition आती है, अपने पास, flow of charge per unit time is known as electric current, per unit time पे charge के flow को electric current कहा जाता है, ठीक है, electric current is denoted by I, electric current को अपन आई से denote करते हैं, consider in a circuit or a conductor, Q charge is flow in T time, then the current I through the conductor even by, जैसा कि अगर अपन मान के चलें कि कोई भी आपका circuit है, कोई भी आपका conductor है, जिसमें से Q charge flow रहा है, और कितने time में, T time में, तो यहाँ पे आपका electric current का formula होगा, I is equal to Q by T, electric current आप पढ़के आज चुके हो, आपकी जो junior classes है, ठीक है, schooling के अंदर, फिर भी अपन यहाँ पे एक बार दुबारे से discuss कर लेते, और इसका एक normal सा आपको definition बताता हूँ कि आपके जो conductors होते हैं, conductors में क्या होते है, charge होता है, electrons होते हैं, वो electrons एक जगे से दूसरी जगे freely move करते रहते हैं, undirectional, उनकी कोई direction नहीं होती, ठीक है, कोई किधर जा रहा है, तो कोई किधर जा रहा है, बट, जैसे उस conductor पे potential लगाया जाता है, विभांतर लगाया जाता है, तो सारे के सारे electrons एक direction के अंदर move करने लग जाते हैं, ठीक है, तो उन electrons का एक जगे से move करना, that means वहाँ पे आपका charge एक जगे से दूसरी जगे पे move कर रहा है, और यह जो charge का flow होता है conductor के अंदर, यही क्या कहलाता है, electric current कहलाता है, ठीक है, the rate of flow of charge per unit time, per unit time में charge के flow की दर ही electric current कहलाती है, ठीक है, electric current is denoted by I से, अपन इसको denote करते हैं, और इसका formula अपने पास आया है, I is equal to Q by T, ठीक है, अब अपन बात करेंगे यहाँ पे इसकी unit की, ठीक है, the SI unit of current is ampere, ठीक है, जो electric current है, उसकी ऐसा unit क्या होती है, ampere होती है, अब अपन यहाँ पे 1 ampere की बात करेंगे, 1 ampere की definition की बात करेंगे, तो जैसा कि अपना formula था, I is equal to Q by T, I की अपने unit लिए ampere, I की value 1 ampere कब होगी, जब आपका वहाँ पे Q की value भी क्या हो, 1 हो, और T की value भी 1 हो, क्यों वहाँ पे क्या है, charge है, जो conductor में flow हो रहा है, और T क्या है, वहाँ पे time है, जिसके अंदर वो charge flow हो रहा है, जिस time duration में वो आपका charge flow हो रहा है, तो obvious बात है, 1 ampere की अपन यहाँ पे definition create कर सकते हैं, कि 1 ampere current, तब flow होगा, जब आपका 1 कुलाम charge 1 second के अंदर किसी भी conductor में से flow हो, ठीक है, अगर 1 second के अंदर आपका 1 कुलाम charge किसी भी conductor में से flow होता है, तो वहाँ पे आपकी current की value 1 ampere कहलाती है, आया समझ में, उसी को अपन यहाँ पे theoretically पढ़ लेते हैं, the electric current through a wire is called 1 ampere, किसी भी wire या फिर conductor, ठीक है, उसमें से electric current जो गुजर रहा है, वो 1 ampere तब कहलाएगा, if 1 कुलाम of charge, अगर 1 कुलाम charge flow through the wire in 1 second, उस wire से 1 second के अंदर pass out हो, ठीक है, सिंपल सा है, अगर 1 second के अंदर किसी भी conductor या किसी भी wire से आपका एक कुलाम charge pass out हो रहा है, तो उस वक्त उस wire के अंदर जो electric current flow हुआ है, उसकी value आपके पास मिलेगी आपको 1 ampere, ठीक है, अब 1 ampere की जो आपकी unit की बात करेंगे, तो वह वहापे क्या आएगी, या फिर अपन ampere को कुलाम पर second भी बोल सकते हैं, कैसे बोल सकते हैं, आपके i का formula है q by t, q क्या होता है, charge, जिसकी unit क्या होती है, कुलाम, ठीक है, नीचे आपका यहाँ पर है t, t का मतलब time, और time की unit यहाँ पर क्या होती है, second, that means 1 ampere is equal to कुलाम पर second, ठीक है, एमपेर की unit के अंदर आप ampere की जगह कुलाम पर second भी लिख सकते हो, ठीक है, यह आपका था यहाँ पर electric current, ठीक है, rate of flow of charge electric current क्यालाता है, इसकी ऐसा unit ampere होती है, आई से इसको अपन denote करते हैं, इसका formula q by t है, ठीक है, जैसा है कि अब इसको आपका डाइग्राम के थ्रू भी समझ सकते हो, अच्छे से, डाइग्राम भी हमने इसका यहाँ पर दिखाया है, according to the diagram, आपने एक conductor लिया है, A, B, ठीक है, जिसके अंदर आपका electrons का flow हो रहा है, ठीक है, अभी अपनने बात की थी flow of charge, charge का flow कब होगा, जब आपके electrons का flow होगा, ठीक है, और यहाँ पे, जैसा है कि आप देख रहे हो, जो आपका wire connected है, ठीक है, उससे एक potential connected है, बेटरी connected है, प्लस माइनस, बेटरी का जो यह potential है, यही क्या करा रहा है, जो conductor के अंदर electrons थे, उनका flow करवा रहा है, ठीक है, अब यहाँ पे, आप diagram में देख सकते हो, कि आपका current जो flow हो रहा है, उसकी direction कर, electrons के flow के opposite आ रही है, ठीक है, इसी को बोलते है, अपन flow of conventional current, ठीक है, यह चीज़ हमेशा ध्यान में रखना, कभी confuse मत होना, कि जो आपके current के direction होती है, वो हमेशा electrons के movement के direction के opposite होती है, ठीक है, आपके जो electrons है, वो कहाँ पे move करेंगे, एलेक्ट्रोन पे charge कैसा है, नेगेटिव है, तो वो नेगेटिव टर्मिनल से तो दूर भागेगा, और positive टर्मिनल की तरफ दोडेगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो यह आपका था, electric current, ठीक है, अब आपन बात करेंगे, एलेक्ट्रिक करेंट के अंदर एक आपका important low आता है, एक नियम आता है, उसके बारे में अभी अपन discuss करेंगे, यहाँ पे, ठीक है, Now, we will discuss about the ohms low, ohms का नियम, जानते हो आप सब लोग ohms का नियम क्या होता है, पढ़ रखा आप लोगों ने, एक बार दुबारा से इसको discuss कर लेते हैं, The ohms low states that a steady current flowing through a metallic conductor is directly proportional to the potential difference between its ends, the temperature remains constant, Ohms low की कुछ conditions थी, कुछ practical इसने किया था, या फिर यह कुछ आपको derive करके बताता है, यह क्या बताता है कि कोई भी आपका अगर आप circuit लेते हो, जिसके अंदर आपका current I flow हो रहा है, और आपने उस पे potential difference विभांतर कितना लगा रखा है, V लगा रखा है, ठीक है, potential आपने वहाँ पे उस पे V apply कर रखा है, तो उस वक्त क्या होता है, कि उस circuit के अंदर flow होने वाले current ठीक है, जो I है, वो आपका potential के directly proportional होता है, directly proportional का मतलब, अगर आप potential को बढ़ाते हो, तो आपका current बढ़ेगा, और अगर आप potential को गटाते हो, तो आपका current गटेगा, ठीक है, बट इसके लिए condition क्या है, temperature remains constant, आपकी जो physical conditions है, जो आपका circuit है, जो आप circuit जहाँ पे ले रहे हो, उसकी जो physical conditions है, वो same रहनी चाहिए, ठीक है, अगर वो same नहीं रहेंगी, तो आपका ohm low यहाँ पे applicable नहीं होगा, यही चीज़ ohm low ने बताये थी, the ohm low states that, ohm low यह बताता है steady current, current भी दो प्रकार के होते है, एक तो fluctuate होता है, steady का मतलो fix, ठीक है, यहाँ पे अपनी बात हो रही है, continuous current, यह मतलो continuous current दोडता रहता है, at steady current flowing through a metallic conductor, किसी भी conductor से एक current flow हो रहा है, is directly proportional, वो directly proportional होता है, to the potential difference between the ends, वो जो conductor है, उन दोनों conductor के दो ends होंगे, दो किनारे होंगे, उन किनारों के बीच में जितना विभुवांतर लगाया गया है, उस विभुवांतर के वो directly proportional होता है, ठीक है, the temperature remains constant, जब आपका temperature क्या रहे, constant रहे, ठीक है, तो यह ohm low ने आपको यही बताता है, कि किसी भी circuit में, किसी भी conductor में, जितना आप voltage लगाओगे, उतना आपको current लगा रहे हो, तो आपको current की value कम मिलेगी, और अगर आप high voltage लगा रहे हो, तो current की value high मिलेगी, that means current is directly proportional to the voltage, that means potential difference, ठीक है, अब अपन इसकी mathematical formula की बात करते हैं, कि ohm low ने mathematically क्या formula derive किया था, या फिर क्या formula दिया था, now we will discuss about its mathematical derivation, if i is the current in ampere and v is the potential difference in volt, then i is directly proportional to v at constant temperature, ठीक है, जैसे कि अब आने पीछे बात की अभी, कि आपका जो current होता है, वो voltage का directly proportional होता है, अब अपन यहाँ पर मान के चलते हैं, कि उस conductor के अंदर कितना current floor है, i current floor है, amperes के अंदर, ठीक है, और आपका वहाँ पे volt के अंदर, potential difference, जिसको आपने क्या माना है, v माना है, v volt, potential difference, उस conductor के उपर लगाया गया है, apply किया गया है, तो उस वक्त, आपका जो i होगा, वो v के, directly proportional होगा, at constant temperature, यही अपने बात की, ठीक है, i is directly proportional to the v, पीछे भी यही बात की थी, कि आपका current होता है, वो potential difference के, directly proportional होता है, अब अपने उसको mathematically बात की है, यहाँ पे कि i आपका directly proportional होगा, v के, जैसे आप इसको mathematically formula में derive करते हो, तो आप लिखते हो, i is equal to v upon r, ठीक है, जैसा है कि अभी आपने पढ़ा, उपर i directly proportional होगा, v के, जैसे ही आप यहाँ पे directly proportional के sign को हटा के, formula के अंदर equal to का sign डालते हो, तो वहाँ पे directly proportional का sign को हटाने के साथ में, आपको एक constant रखना होता है, यह तो आपके physics के आप derivation करते हो तब पता है, कि जब भी अपन proportional का sign हटाते हैं, तो अपने को एक constant वहाँ पे रखना होता है, तो पढ़ के आच चुके हो, ठीक है, तो यहाँ पे आपका formula आता है, I is equal to V upon R, जैसे आप directly proportional के sign को हटाते हो, वहाँ पे आप constant रखते हो, 1 upon R, और आपका formula आपको मिलता है, I is equal to V upon R, where R is a constant known as resistance of conductor, जहाँ पे R क्या होता है, एक constant है, ठीक है, and known as resistance of the conductor, और इसको क्या बोला जात है, conductor का resistance बोला जाता है, conductor का प्रतिरोध बोला जाते है, ठीक है, तो यह आपका all over ohms ला था, ohms लो ने आपको क्या बताया, ठीक है, यही बताया, कि physical condition अगर आप constant रखते हो, जैसे कि temperature अगर आप constant रखते हो, तो किसी भी circuit के अंदर flow होने वाला current, उस circuit पे लगाये गए, volt क directly proportional होगा, potential difference के directly proportional होगा, that means, I is directly proportional to the V, जैसे आप directly proportional का sign अटा तो आपके पास formula आता है, I is equal to V upon R, where R is the constant and which is known as the resistance of conductor, जिसको परतिरोध कहा जाता है, ठीक है, इसको भी आप diagram के तुरू समझ सकते हो, जैसा कि आप यहाँ पर diagram में देख सकते हो, आपने एक battery, यहाँ से आप battery की साहता से आप किसी भी circuit के अंदर voltage अप्लाई कर रहे हो, potential difference अप्लाई कर रहे हो, ठीक है, आर यहाँ पर क्या है, resistance है, उस conductor का जिसमें से आप current follow करा रहे हो, ठीक है, अब resistance होता है क्या है, उसके बारे में भी आपन आगे discuss करेंगे, दो चीज़े यहाँ पर लगाई गई है, एक voltmeter और एक emitter, voltmeter यहाँ पर potential difference को पता करेगा, और emitter current को पता करेगा, ठीक है, तो according to the ohms law, current is directly proportional to the V, current is directly proportional to the potential difference, यही आपका ohms law आपको बताता है, derive करता है, सिखाता है, ठीक है, अब जैसा कि ohms law के अंदर बात हुई, बार बार resistance की प्रतिरोध की, तो अपना जो next topic है, वो है अभी resistance और प्रतिरोध, now we will discuss about the resistance, जिसको हिंदी में प्रतिरोध कहा जता है, प्रतिरोध क्या होता है, ओपोज करना, ठीक है, किसी भी चीज़ के opposite चलना, या फिर उसमें रुकावट पैदा करना, ठीक है, वही चीज़ गया गलती प्रतिरोध, अब यहाँ पे आपका क्या है, conductor है, conductor में से current flow हो रह है, उसका oppose करना, ठीक है, उसको रोकना, उसके flow के अंदर बादा डालने क्या कहलाता है, प्रतिरोध कहलाता है, resistance is the property of a conductor by which it opposes the flow of current in a circuit, resistance conductor की ही property होती है, ठीक है, resistance conductor की ही property होती है, और यह है, एक ऐसी property है, जो क्या करती है, circuit में से जो current flow हो रहे है, उसका oppose करती है, उसका प्रतिरोध करती है, ठीक है, वही क्या कहलाता है, resistance कहलाता है, ठीक है, अब जैसा कि आपने ohm slow में पढ़ा था, i is equal to v upon r, अगर उसी formula को अगर अपन काम में लेके, r की value निकाले वहाँ से, तो आपके पास r की value आएगी, v upon i, ठीक है, उसी formula से अगर अपन r की value निकाले, ठीक है, तो वो आपको मेलती है, v upon i, होता है कैसे है, it is defined as the ratio, इसको अपन define कर सकते है, the ratio between the potential difference and the current, ठीक है, potential difference और current का जो ratio होता है, वही क्या कहलाता है, resistance कहलाता है, और r is equal to v upon i, ठीक है, v यहाँ पे आपका potential difference है, i यहाँ पे आपका current है, now the device which offer the resistance to the flow of current is called register, ठीक है, अब जो device जो resistance offer करती है, resistance provide करती है, उस device को आप क्या बोलते हो, register, बोलते हो, obvious ही बात है, capacitance की तरह अगर अपने इसको relate करे, capacitance क्या था, charge को store करने की property और device जो करती है, वो capacitor कहलाता है, same यहाँ पे, ठीक है, जो property, जो क्या करे, current के flow को oppose करे, वो क्या कहलाती है, resistance कहलाती है, और जो device, जो आपको resistance provide करती है, वो क्या कहलाएगा, register कहलाएगा, ठीक है, it is represented by jig-zag lines, अपना जो normal circuit होता है, circuit के अंदर अपने को register represent करना होता है, तो उसको अपन jig-zag lines से represent करते हैं, ठीक है, the resistance with variable resistance is called real state, अब ऐसा register, जिसका resistance हम बदल सकते हैं, variable का मतलब अलग-अलग change कर सकते हैं, वो register क्या कहलाता है, रियो स्टेट कहलाता है, ठीक है, देखा भी होगा आपने real state, आपके जो physics के practical होते थे, जिसके 12th के अंदर उसमें आपने real state देखा होगा, circuits के अंदर जिससे अपन resistance को change करते हैं, ठीक है, the unit of resistance is ohm, resistance की unit ohm होती है, sign आप यहाँ पे देख सकते हो कि ohm को हम किस sign से, symbol से लिखते हैं, denote करते हैं, अब अपन बात करते हैं, यहाँ पे one ohm की definition की, simple सी बात है, समझना इसे, आपका यहाँ पे resistance ohm है, ठीक है, और r का formula है v upon i, ठीक है, that means r की value one कब होगी, जब आपका volt भी one हो और वहाँ पे current भी one हो, ठीक है, तो इसको अपन कैसे explain कर सकते हैं, जब किसी भी conductor पे अगर आप एक volt potential लगाते हो, और उसमें से एक ampere current flow होता है, तो उस वक्त उस circuit या फिर उस conductor का resistance रतिरोध one ohm होगा, ठीक है, one ohm is the resistance of a conductor, one ohm उस resistance या फिर उस conductor का resistance होगा, through which, जिसमें से current flow हो रहा है, one ampere, one ampere current flow होता है, when a potential difference of one volt is applied to it, जब आप उस पे potential difference, that means विभांतर अगर one volt लगाते हो, और उसमें से एक ampere current flow होता है, तो उस वक्त उस conductor का resistance प्रतिरोध one ohm होगा, ठीक है, तो obvious ही बात है, यह आपका normal सा resistance था, ठीक है, आज अपने तीन टोपिक डिसकस किए, फर्स्ट आपका electric current, सेकेंड आपका ohm slow, और थर्ड resistance, electric current, flow of charge per unit time electric current कहलाता है, I से denote करते है, ohm slow आपको क्या बताता है, कि electric current directly proportional होता है, volt के, ठीक है, I is equal to V upon R, और resistance, जो की एक ऐसी property है, जो current के flow को oppose करती है, उसका प्रतिरोध करती है, ठीक है, और ऐसी device जो आपको resistance provide कराए, वो resistor कहलाता है, इसकी unit ohm होती है, ठीक है, और one की ohm की definition के बारे में भी हमने आज discuss कर लिया, ठीक है, तो आज का अपना इतना ही है, electricity and magnetism के अंदर, next lecture में हम next topics के बारे में discuss करेंगे, thank you. झाल झाल